अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।
मल्हनी सीट पर शुरू हुआ सियासी समर। सपा उम्मीदवार ने किया नामांकन। लकी यादव ने नामांकन के वक्त किया शक्ति प्रदर्शन। पूर्व सांसद धनंजय सिंह ने भी किया नामांकन। सपा उम्मीदवार के शक्ति प्रदर्शन से विपक्ष सहमा। जौनपुर की मल्हनी विधानसभा पर आज शक्ति प्रदर्शन देखने को मिला। सपा उम्मीदवार लकी यादव ने आज दल बल के साथ अपना नामांकन दाखिल कर दिया। इस मौके पर सपा कार्यकर्ताओं का जोश देखने को मिला। लकी यादव तमाम कार्यकर्ताओं के साथ नामांकन दाखिल करने के लिए पहुंचे। साथ ही इस मौके पर पूर्व सांसद धनंजय सिंह ने भी अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। आपको बता दें कि मल्हनी विधानसभा पर सपा काफी मजबूत स्थिति में दिखाई दे रही है और ये इकलौती ऐसी सीट है जहां से अब तक बीजेपी को कभी जीत का स्वाद चखने को नहीं मिला है। इस बार भी बीजेपी की कोशिश है कि वो इस सीट पर जीत दर्ज करे, लेकिन मौजूदा हालातों को देखते हुए सपा की स्थिति मजबूत दिख रही है। पहले ऐसा महसूस हो रहा था कि बीजेपी मल्हनी सीट से निषाद पार्टी को समर्थन देगी, लेकिन बीजेपी ने अपने उम्मीदवार का ऐलान कर साफ कर दिया कि वो किसी को समर्थन देने के मूड में नहीं है, बल्कि वो खुद ही सियासी मैदान में है। वहीं आज धनंजय सिंह के नामांकन से साफ हो गया कि एक बार फिर सवर्ण वोटर्स का ध्रुवीकरण होने वाला है, जिससे सपा को यादव मुस्लिम वोटर्स मिलने से सपा की साइकिल मल्हनी सीट पर फिर से रेस पकड़ती नजर आ रही है। वहीं बीजेपी जो सपा को हराने का सपना देख रही थी, वो धनंजय सिंह के मैदान में आने से कहीं ना कहीं कमजोर होती दिख रही है। लेकिन फिर भी बीजेपी नेताओं का दावा है कि वो इस बार मल्हनी सीट से जीत दर्ज करेगी और सपा को हराने का काम करेगी। लेकिन समीकरण सपा की जीत की तरफ साफ इशारा कर रहे हैं। देखना यह है कि जीत किसके हिस्से आती है और कौन मल्हनी सीट पर सियासी बाजीगर बनता है। फिलहाल लकी यादव के नामांकन के बाद स्थितियां साफ हो गई हैं और सियासी समर का आगाज हो गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, media HALCHAL.